ये पहला ऐसा दल होगा जहां पर हम लोग उमिद्वारों का चयन कोई व्यक्ति नहीं कर रहा होगा कोई व्यक्तियों का नेताओं का सबू नहीं कर रहा होगा देश में पहली बार, एक ऐसा दल, जो दलों का चुनाओ, जनता के द्वार, दलों के उमिद्वार का चुनाओ, जनता के द्वारा किया जाएगा, जैसे आप अमेरिका में देखते हैं, अमेरिका में अभी राष्टपती का चुनाओ हो रहा है, आप ज़रा पूछिए, कि डो परनल्ड ट्रम्प को टिकट किस ने दिया, कमला हैरिस को टिकट किस ने दिया, वो किसी एक व्यक्ति ने नहीं दिया, कोई एक समूँ नहीं देता है, वो रिपब्लिकन और डेमोकरिटिक पार्टी का ध्यक्ष नहीं देता है, जिसको भी चुनाव लड़ना है, अमेरिका में जिसको चुनाव लड़ना है, वो अपना अपना उमिद्वारी सामने रखता है, और उसके पास ये औसर होता है, कि छे महिना, आठ महिना, वो जनता के बीच में, पाठी के बीच में जाए, अपनी बात बताए, और जिसको जनता चुन्दे, वही उस दल का उमिद्वार होता ह तो अमेरिका वाले राष्टपती के लिए ये कर रहे हैं लोकतंत्र की जन्नी बिहार से ये नया मापदंड जन्द शुराज तै करेगा हर भिधान सभा छेत्र में मार्च से पहले मार्च से पहले जितने लोग उमिद्वारी चाहते हैं उनको चुना जाएगा उनका नाम सारवजनिक तोर पर प्रकासित किया जाएगा और उसके बाद मार्च से लेकर नमबर तक उस चेत्र किये जन्द सुराज के जो संस्थापक सदस्य है जन्द सुराज को मानने जानने वाले लोग हैं जो वहा की जन्ता है वो उन पाचो छे नेताओं में सब को जाचने परखने के बाद छो महिना में जिस पर मोहर लगा दिया वही जनता का जन सुराज का उमिद्वार बन गया